शाम छह बजे की छह खबरों में आज सबसे पहले आपको दिखाएंगे दो हज़ार आठ में मुंबई हमले से ठीक एक दिन पहले पाकिस्तान ने भारतीय अधिकारियों पर कौन सा नापाक प्लान अंजाम दिया। दूसरी खबर में आपको बताएंगे कि किसने कहा कि दिल्ली के परिवहन विभाग को गुप्त परिवहन मंत्री चला रहे हैं। तीसरी खबर भारत के दुश्मनों को खबरदार करने वाली होगी, क्योंकि टीम पांच सौ पैंसठ दुश्मनों पर वार करने के लिए तैयार हो गई है। चौथी खबर में आपको बताएंगे कि कैलाश मानसरोवर की यात्रा को हरी झंडी दिखाने से पहले विदेश मंत्री ने श्रद्धालुओं से क्या मांग की। पांचवी खबर में बेल्जियम के सबसे बड़े ताले की तस्वीर आपके सामने होगी। और छठी खबर में आप देखेंगे मध्य प्रदेश के महोबा में अठारह बंदर कुएं के अंदर कैसे पहुंच गए और फिर क्या हुआ।
नमस्कार, आपके साथ मैं हूं विद्यानाथ झा। JNU में देश विरोधी प्रदर्शन को लेकर Zee News ने जो फुटेज दिखाई थी उस पर CFSL ने मुहर लगा दी है। सीबीआई की सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी ने जांच में Zee News की फुटेज को सही ठहराया है। दिल्ली पुलिस ने जांच के लिए फुटेज CFSL भिजवाया था। अब CFSL की जांच रिपोर्ट में साफ हो गया है कि Zee News पर दिखाए गए फुटेज से कोई छेड़खानी नहीं हुई थी।
जिस तरीके से कुछ राजनीतिक पार्टियां और लेफ्ट के, के जितने भी लीडर्स हैं, उसके साथ साथ चाहे दिल्ली के हम सीएम को ले लें और तमाम ऐसे कई सारे स्टेट के सीएम को देख लें, तो वो लगातार फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे और डॉक्टर वीडियो के नाम पे वो जो सच्चाई थी उसको घुमाने की कोशिश किए थे। लेकिन अब वीडियो आ गया है, अब तो सबूत सबके सामने है। अब हम दिल्ली प्रशासन से और जो स्पेशल सेल काम कर रही है उस पर हम दरख्वास्त करते हैं कि वो जल्द से जल्द कार्रवाई करे और जो भी दोषी हो उसके ऊपर कड़ी से कड़ी सज़ा मिले। चूँकि सारा मामला अभी सब जुडिस है, तो मुझे पूरा विश्वास है कि जो भी कोर्ट का फैसला आएगा उसमें तमाम लोग को दो, दोषी ठहराया जाएंगे जिन लोगों ने नौ फरवरी की शाम को देश विरोधी नारे लगाए और जिन्होंने हमारे देश की अस्मिता पे सवाल उठाए।
तो आपको याद होगा नौ फरवरी की ये तस्वीर है। Zee News ने आपको तस्वीर दिखाई थी। उसके बाद हमारी विश्वसनीयता को लेकर सवाल उठाए गए, एक मुहिम चलाई गई जिसमें Zee News को गलत साबित करने की कोशिश की गई, लेकिन सच आखिरकार सामने आता है और सच को दबाया नहीं जा सकता, सच को छिपाया नहीं जा सकता। Zee News ने आपको खबर दिखाई थी और उसके बाद अब इस बात की पुष्टि हो गई है कि Zee News पर जो वीडियो आपको दिखाई गई उस वीडियो के साथ किसी तरह की कोई छेड़खानी नहीं हुई थी।